हेलो दोस्त, रिजल्ट देर से आया, वो भी नॉर्मलाइजेशन के साथ अलग अलग फार्मूले से, डबल नॉर्मलाइजेशन कर सकते हैं, लेकिन पीटी का डेट भी आ गया है शेड्यूल में। बस एक दिन का अंतराल रहा रिजल्ट का और पीटी के डेट में। किस आरआरसी में कितना होगा और कितने दिन टाइम लगेगा, यानी एक आरआरसी एक दिन में 2000 ले रहा है, एक दिन में 2000 कैंडिडेट का पीटी हो रहा है ये सी आर में, secunderabad में, जिसका पीटी schedule तो आपको पता ही था 12 तारीख से है था और 12 से 21 तारीख के बीच में, यानी 12 जनवरी से लेके 21 जनवरी तक आपकी पीटी ख़त्म हो रहा है। एक दो एक दो, बस इसमें एक आध दिन गैप भी हो सकता है। और कह सकते हैं तो रेलवे अपना टारगेट चल रहा है मार्च अप्रैल के डेट में, जो कह सकते फास्ट है, लेकिन कैंडिडेट के तैयारी करने के लिए थोड़ा सा और समय चाहिए था। तो कुछ आरआरसी में आपको अभी मिल सकता है, हालांकि secunderabad ने पहले से ही बना रखा था डेट की 12 तारीख से हम पीटी कराएंगे। बाकी आरआरसी का भी आया नहीं है, कोलकाता का दिया था 3 का, वो तो पॉसिबल नहीं लग रहा है, वो बढ़ेगा। तो और आरआरसी हो सकता है 12 से 15, 15 से 20 आ सकते हैं। तो schedule का देखना चाहेंगे तो schedule अभी वेबसाइट थोड़ा सा बिजी हो गया है, तो पहले मैं वो दिखा दूं कि 2000 कितने लोगों को बुला रहा है, तो यहाँ से दिखाने के लिए मैं वो खोल रखा हूँ। यहाँ पे देखिए 2000 सीरियल नंबर है और ये 12 को है, 12 के बाद 13 तारीख को शुरू हो रहा है। और कैंडिडेट सब मिक्स हैं, U R S C S T सबका है। ग्राउंड का एड्रेस दे दिया है, आरआरसी ग्राउंड है आपका, railway sport complex ground beside of area दे दिया आपका secunderabad ते-, तेलंगाना। और दूसरा भी ग्राउंड दिया है जिसमें आप कह सकते हैं RPF ground, railway special force seven, seven battalion ground secunderabad Telangana, यानी दो अलग-अलग होगा। आपके ई एडमिट कार्ड जो आएगी उसमें दोनों में से कोई एक रहेगा, तो ये ध्यान दीजिएगा। ये दोनों ग्राउंड में आपका सिक-, south central railway का आपका पीटी हो रहा है और हर पेज में यही मिलेगा, ग्राउंड का एड्रेस सब यही मिलेगा शुरू से लेके। टोटल पेज 610 है, तो यहाँ पे चौबीस हज़ार पाँच सौ छियानवे कैंडिडेटों को निपटा दिया है 21 तारीख तक। और ये टोटल दिन कितना दिन पीटी होगा वो तो आप समझ ही लीजिए, 12 से 21 में मात्र 9 दिन होते हैं, अगर दोनों को मिला भी ले तो 10 दिन होगा, लेकिन एक आध दिन ब्रेक भी हो सकता है। और सब पेज को पढ़ना थोड़ा सा आसान नहीं है, तो अपना अपना देख लीजिए आपका पीटी कौन है। तो बेनिफिट किसको होगा, कुछ लोग पूछेंगे बेनिफिट किसको होगा, तो मुझे तो लगता है 21 तारीख वाले को बेनिफिट होगा, 12 तारीख वाले को थोड़ा कम समय मिलेगा। जैसे जैसे बढ़ेगा तो कुछ जानकारियाँ भी मिलेगी कि कैसे आइडिया हो रहा है, कितने में लोग क्वालिफाई हो रहे हैं। और डेली रिजल्ट भी आता है कई जगह, डेली वहाँ आरआरसी में रिजल्ट पब्लिश हो जाता है, तो उससे भी कुछ हेल्प मिलता है। और लास्ट वाले कैंडिडेट को थोड़ा प्रिपरेशन में तैयारी मिल जाएगा, जो वहाँ सुधार गलतियाँ लोगों से होगी वो सुधार करने का मौका मिल जाता है। तो यहाँ पे रिपोर्टिंग देखिए, छः सुबह भी है, छः तीस, पाँच तीस और छः तीस, दो टाइमिंग जनरली दिख रहा है, चार तीस भी दिख रहा है। और चार तीस आवर ये सुबह का होगा।
तो यहाँ पे देखिए सारा चार तीस, सात तीस सभी टाइम है, सुबह से लेके शाम तक आपका पूरा बिजी शेड्यूल है secunderabad में। तो कह सकते हैं कि रिपोर्टिंग के लेके सुबह सुबह से लेके शाम तक पूरी आपकी पीटी का एक Batch बनाया है। तो छः तीस में देखिए कितने का Batch है, ये देखना बहुत ज़रूरी है कि पीटी में कितने का Batch है। तो छः तीस का हम रिपोर्टिंग देखेंगे तो हमें Batch का पता चल जाएगा, अंदाज़ा लग जाएगा कि एक Batch में कितने लोग दौड़ेंगे, यानी एक चक्कर में कितने लोग दौड़ेंगे वो पता चल जाएगा। सबसे ऊपर से ले लेते हैं, सबसे पहले फर्स्ट पेज से तो पता आराम से चलेगा। साढ़े चार बजे बुलाया है जित कितने लोगों को, तो ये आपको देखिएगा साढ़े चार से जहाँ चेंज होगा वहीं हम रुक जाएंगे और समझ लेंगे कि इतने का Batch है। उसको भी अलग-अलग पार्ट में कर सकता है, ब्रेकअप कर सकता है, लेकिन अभी तक तो जो दिख रहा है उसकी बात कर लेते हैं एक बार डिटेल में नीचे तक यहाँ तक देखिए। ये पाँच तीस हो गया, चार तीस के बाद पाँच तीस यहाँ पे, यानी एक Batch में ढाई सौ लोगों को करीब करीब बुलाया है और ढाई ढाई सौ लोग में से कितने टुकड़े करेगा, हो सकता है दो Batch भी बांट दे, अंदर जाने के बाद ग्राउंड में तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है या पाँच भी हो सकता है, पचास पचास का भी Batch हो सकता है, क्योंकि एक घंटा का डिफरेंस है। एक घंटा में आपका दो तीन टाइम तो हो ही जाएगा, तीन तीन, तीन Batch बन सकती है। तो उस हिसाब से ये Batch को अलग-अलग डिवाइड करेंगे और अंदर में आपको पीटी होगा, नहीं तो ढाई सौ लोगों को इकट्ठा भी होता है, कई जगह तो मैं देखा हूँ सिंपल एक ही में हो जाता है। तो आप तैयार रहिए बाकी rrc वाले कि आपका भी पीटी schedule जल्दी ही आएगा, लेकिन अभी उम्मीद सोचिए कि बारह तारीख के बाद ही आएगा, पहले उम्मीद कम है, यानी बारह के बाद ही पीटी का schedule हो सकता है। Thank you, धन्यवाद।